हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो सभी लोग? I hope कि सभी अच्छे ही होंगे। आज का जो हमारा वीडियो है वो हम पीजी जितने भी स्टूडेंट्स करने वाले हैं जिन्होंने ग्रेजुएशन हाल ही में कंप्लीट की है, तो उनका जो यहाँ पर इशू चल रहा है कि अभी तक हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है रिगार्डिंग हमें रजिस्ट्रेशन करनी है, हमें मार्क्स कार्ड भी लाना है सेमेस्टर का, हमें तैयारी भी करनी है, जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग आपको सब कुछ क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट यही है, अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं की है हमारी इस यूट्यूब चैनल को, आप हमारी इस यूट्यूब चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकॉन भी ऑन करना, WhatsApp group की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, अगर इंटरेस्टेड हो तो आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे पीजी के रजिस्ट्रेशन जो है वो कब से स्टार्ट होने वाली है। पीजी की अगर हम रजिस्ट्रेशन की बात करेंगे वो आपको मार्च 15 से 10 मार्च, 10 टू 15 मार्च तक आपकी रजिस्ट्रेशन जो है वो स्टार्ट होने वाली है और अप्रैल तक आपका जो एग्ज़ाम है वो होने वाला है, ठीक है। क्योंकि अगर मैं यहाँ पर बात करूँगा, दूसरी बात यहीं पर जो भी स्टूडेंट है कैटेगरी में आते हैं, चाहे सपोर्ट्स कैटेगरी में, तो सर कैटेगरी जो सपोर्ट्स में होते हैं उनके लिए एक यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है वो निकल कर आ गई है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने जो डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। वो मैं आपको यहाँ पर अगेन करके दूंगा। देखो यहाँ पर लिखा है कि वो स्टूडेंट्स अपना जो भी है सर्टिफिकेट वो 15 डेज़ तक वो चेक कराए कि उनका जो कुछ प्रॉब्लम मत है उनको, लाइक कौन कौन सी सर्टिफिकेट होनी चाहिए जो वैलिड है। यहाँ पर लिखा है ओलंपिक, दूसरा है एशियन गेम्स, तीसरा है सार्क गेम्स, दूसरा है कॉमनवेल्थ गेम्स और other recognise test match world cup position have participated. जो भी स्टूडेंट इन जो सपोर्ट्स यहाँ पर दिए हुए हैं इनमें से किसी भी सपोर्ट से लिंक्ड है तो सर्टिफिकेट उसको मिली है, चाहे एशियन गेम से मिली है चाहे कॉमनवेल्थ गेम से मिली है, तो उनको क्या करना पड़ेगा, उनको कुछ एप्लीकेशन के साथ साथ अपनो जो ओरिजिनल है वो साथ लेनी है, उसके फोटोग्राफ फ़ोटो कॉपीज़ होनी चाहिए जो अपनी होती है वो दो, और सर्टिफिकेट वेरीफाइड होनी चाहिए जो कंसर्न सपोर्ट्स होता है एसोसिएशन डिपार्टमेंट के थ्रू, वो भी मतलब कि उसका जो रिकॉग्निशन है वो कंप्लीट होना चाहिए। और दूसरा पॉइंट ये है कि आपका पासपोर्ट फ़ोटो होना चाहिए, तो जो मैंने पहले ही बता दिया था। एफिडेविट आपको लाना है, एक मजिस्ट्रेट जो आपको कोर्ट जाना है वहाँ पर आपको लिखना है एक कि मैं सपोर्ट्स का बंदा हूँ, कि मैंने इस सपोर्ट्स में इतना हासिल किया है, वो आपको इसमें मेंशन करना है, ठीक है। तीसरी बात तीसरी बात क्या है, तीसरी बात यह है कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं, अगर आपने अभी तक आपने लाइक कोई प्रिपरेशन नहीं की है, मार्क्स कार्ड मतलब कि आप वेट कर रहे हो कि पहले मार्क्स कार्ड आ जाए फिर उसके बाद रजिस्ट्रेशन करें, उसके बाद हम पढ़ाई स्टार्ट करें, वो बिल्कुल गलत है। आपको करना क्या है, सिंपली आपको प्रीवियस पेपर्स डाउनलोड करने हैं, जो मैंने आपको एक वीडियो में बता दिया है कि आपको कैसे प्रीवियस पेपर डाउनलोड करने हैं, कट ऑफ क्या रहा है, वो क्या, वो सब कुछ मैंने बता दिया है। अगर वो नहीं देखा तो आप डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी उस यूट्यूब वीडियो की, आप वहाँ पर जाके वो देख सकते हो, ठीक है। और अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो उसको ज़रूर एक कमेंट कर, कमेंट बॉक्स में ज़रूर एक कमेंट करना, ताकि हमें पता चले कि हमें कोई कमेंट करता है। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो वो भी कर सकते हो आप, ठीक है। चलो जो उसके बाद चौथा पॉइंट हमारा ये है कि <clears throat> जितने भी स्टूडेंट्स है मार्क्स कार्ड जो है फिफ्थ सिक्स्थ सेमेस्टर का, वो यहाँ पर क्योंकि तब तक आपको रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकती, तब तक आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं, मतलब कि एंटर नहीं मिलेगा पीजी जो भी आप फॉर्म भर सकते हो तब तक नहीं जब तक कि आप मार्क्स कार्ड जो है वहाँ पर अपलोड नहीं करोगे। मार्क्स कार्ड कब तक आ जाएगा? मार्क्स कार्ड जो ही आ जाएगा तो यहाँ से रजिस्ट्रेशन जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। अब मार्क्स कार्ड कब आ जाएगा? फिफ्टीन मैंने पहले बता, बता दिया था एंड ऑफ फरवरी तक आपका मार्क्स कार्ड जो है वो आ जाएगा, क्योंकि Kashmir University का ज़्यादा लोड है, उसमें बहुत सारे कॉलेजेस एफिलेटेड है, जो जो नए कॉलेजेस अब कश्मीर में बन रहे हैं वो सब एफिलेटेड होते हैं Kashmir University से। यह बात आपको याद रखनी चाहिए, क्योंकि Kashmir University बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, इसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट से कंडक्ट कर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह आपकी जो मार्क्स कार्ड है सिक्स्थ सेमेस्टर का वो जल्दी ही अनाउंस किया जाएगा, ठीक है। अगर इस आ, कोई और इन्फॉर्मेशन आपको चाहे पीजी के रिगार्डिंग ना, तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं उस पर भी आपको सेपरेट वीडियो बना के दूंगा, ठीक है। ये छोटी इन्फॉर्मेशन थी आपके लिए, दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।